इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Natureland Organic Honey एक शाकाहारी उत्पाद है। नेचरलैंड का ऑर्गेनिक मल्टीफ्लोरा अमृत शहद हिमालय के जैविक जंगलों से एकत्र किया जाता है और स्वच्छ परिस्थितियों में संसाधित और पैक किया जाता है। हिंदू धर्म में शहद यानी कि मधु अमरता के पांच अमृतों यानी कि पंचामृत में से एक है। अरावली के गहरे घने जंगली जंगलों से उत्पन्न ये कार्बनिक शहद समृद्ध जंगली फूलों की प्रजातियों की एक विस्तृत श्रृंखला से मधुमक्खियों द्वारा एकत्रित अमृत का परिणाम है। डॉट इन फूलों का अमृत स्वाद, बनावट और सुगंध को परिभाषित करता है। ये कार्बनिक एनएमआर यानी कि परमाणु चुंबकीय अनुनाद परीक्षण का उपयोग करके ये सुनिश्चित करने के लिए परीक्षण कर रहा है कि यह शुद्ध है, अतिरिक्त चीनी से मुक्त और मुक्त है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, वेदों और अन्य प्राचीन साहित्य में एक महान औषधीय और स्वास्थ्यवर्धक भोजन के रूप में शहद के उपयोग का उल्लेख है। दो, गर्मी उत्पन्न करने, ऊर्जा बनाने और बदलने के लिए और इसके अलावा कुछ ऊतकों को बनाने के लिए सबसे प्रभावी आहार। तीन, ये शहद इसके अलावा ऑक्सीकरण को बढ़ावा देने के लिए एंजाइम और अन्य जैविक किण्वन के गठन के लिए जीवों की आपूर्ति करता है। चार, इसमें विशिष्ट कीटाणुनाशक गुण होते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।